हम लोग को molecular geometry पता करना है XeF6 का, और वो hybridisation से ही पता लग सकता है कि XeF6 का कैसा थ्री डी ओरिएंटेशन होता है इस मॉलिक्यूल का। तो पहले hybridisation फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये रहा XeF6, ठीक है। और ज़ेनॉन एक इनर्ट गैस, इनर्ट एलिमेंट है, सीधा इनर्ट गैस ही है बेसिकली। और इसके पास नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितना होता है, एट होता है, ठीक है। जबकि फ्लोरीन, फ्लोरीन का सेवन होता है, ठीक है। लेकिन फ्लोरीन का हम लोग के पास कितना एटम्स है, सिक्स एटम्स है, तो सेवन इंटू सिक्स करेंगे, ठीक है। hybridisation में हम लोग total number of valence electrons of each atom present in the molecule करते हैं। अगर नहीं समझ में आया तो इतना समझ लो कि जितना भी एटम है और जितने बार भी है, ठीक है, उन सबको हम लोग ऐड कर देते हैं, ठीक है। ज़ेनॉन का, ज़ेनॉन के पास eight number of valence electrons था, फ्लोरीन के पास सेवन है, बट क्योंकि हम लोग के पास छः एटम है फ्लोरीन का, इसलिए इस वैलेंस इलेक्ट्रॉन को छः से मल्टीप्लाई कर दिया। कितना आ रहा है हम लोग के पास, eight plus seven into six forty two, ठीक है, कितना आ गया, फिफ्टी। अब देखो ये जो नंबर है ना, ये total number of valence electrons of the molecule जो निकलता है, ठीक है, मान लो इस, इसको हम लोग एक्स से रिप्रेजेंट कर दिए, ठीक है। ये अगर एट से बड़ा हो ना, ये एक्स अगर एट से बड़ा हो तो फिर तुम इस एक्स को एट से डिवाइड कर दोगे, ठीक है। लेकिन अगर ये एक्स एट से छोटा या इक्वल है तो फिर तुम इस एक्स को डिवाइडेड बाई टू करोगे। चलो सम, सम, समझाते हैं क्यों, कैसे होगा। अब जैसे देखो ये फिफ्टी एट से तो बहुत बड़ा नंबर है, तो इस फिफ्टी को हम लोग एट से डिवाइड कर देते हैं। चलो देखो डिवाइड कर रहे हैं फिफ्टी बाई एट, तो एट सिक्स का कितना होता है, फोर्टी एट होता है, ठीक है। रिमाइंडर आ गया टू, ठीक है। ये टू बाई टू तुम कर दोगे, जो भी रिमाइंडर आएगा उसको तुम फिर से एक बार टू से डिवाइड कर दोगे, दोनों केस में, चाहे एक्स बड़ा हो चाहे एक्स इक्वल टू या लेस देन एट हो, दोनों कंडीशन में रिमाइंडर को हमेशा टू से ही डिवाइड करना है। और ये आ गया वन, तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि तुम्हारे पास S P three D two hybridization है, नहीं मतलब छः बॉन्ड्स बनेगा, ठीक है, ये तो समझ लो छः बॉन्ड्स बनेगा, ठीक है, और एक लोन पेयर रहेगा, one L P, one lone pair, ठीक है। तो कैसे अब इसको अरेंज करेंगे हम लोग, और देखो सिक्स प्लस वन है, ठीक है, तो सिक्स प्लस वन तुम्हारा hybridisation दे देगा S P three D three hybridization है, मतलब Pentagonal bipyramidal structure होना चाहिए, ठीक है। तो अभी बनाते हैं उसको कैसा बनेगा। तो देखो Pentagonal bipyramidal आया, ठीक है, Pentagonal bipyramidal, bipyramidal मतलब एक पिरामिड ऊपर और एक पिरामिड नीचे, ठीक है, बाई मतलब दो। जेनॉन है हम लोग का सेंट्रल मॉलिक्यूल, और पेंटागन जो रहेगा वो टू डी में रहेगा, ठीक है, इस, इस प्लेन में रहेगा, ठीक है। तो एक फ्लोरीन इधर, एक फ्लोरीन इधर, एक फ्लोरीन इधर, एक फ्लोरीन इधर और एक फ्लोरीन इधर। चलो इसको थोड़ा और इधर शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है।
ठीक है, और ये है बॉन्ड्स, ठीक है। पेंटागन कैसे है देखो, ये देखो, ठीक है, आ गया पेंटागन शेप आ गया ऐसा, पांच साइड है, पेंटागन बन गया, ठीक है। अब देखो पांच फ्लोरीन यूज हो गया, एक दो तीन चार पांच फ्लोरीन यूज हो गया, एक फ्लोरीन और है, ठीक है, तो उसको तुम ऊपर रखोगे, ठीक है, तो इस प्लेन के ऊपर आएगा एक फ्लोरीन, तो इसको मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ठीक है, वो फ्लोरीन, ठीक है। हम लोग का पांच आया था बॉन्ड्स और एक आया था लोन पेयर, ठीक है, सिक्स बॉन्ड्स आया था, बेसिकली सिक्स बॉन्ड्स आया था और एक लोन पेयर आया था, और सिक्स प्लस वन मतलब S P three D three मतलब Pentagonal bipyramidal, तो छः बॉन्ड तो बन गया, ठीक है। कैसे बना, ये रहा, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बॉन्ड बन गया। अब एक लोन पेयर है, तो ये एक लोन पेयर कायदे से नियम के हिसाब से इस hybridisation के स्ट्रक्चरल के हिसाब से Pentagonal bipyramidal, मतलब एक पेंटागन बन गया, एक ऊपर पिरामिड भी बन चुका है, ठीक है, ऐसे, फिर ये दो फेस भी उसको कवर करेगा और ये वाला फेस भी कवर करेगा, ये वाला फेस भी करेगा, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, तो एक पिरामिड ऊपर और उस पिरामिड के ऊपर क्या है, फ्लोरीन है, ये वाला फ्लोरीन, ठीक है। सिमिलरली वैसा ही फ्लोरीन इस प्लेन के एक नीचे में भी बनेगा, यहाँ पे भी एक लोन पेयर आएगा अभी तो, ठीक है। तो नियम से यहाँ पे एक लोन पेयर होना चाहिए था और नीचे एक पिरामिड बनता, जैसा यहाँ पे ऊपर पिरामिड बना है वैसे यहाँ पे एक नीचे पिरामिड बनता, लेकिन ये केस नहीं होता है। XeF6 एक एक्सेप्शनल मॉलिक्यूल है जिसमें Pentagonal bipyramidal structure नहीं बनता है, ठीक है। इसमें फ्लिपिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन देखा जाता है। और देखो जैसे यहाँ पे एक साइड बना ना, ये सब डॉट्स को हटा देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। अब देखो ये, ये जो ऊपर जो पिरामिड बना है उसका मैं साइड्स बनाता हूँ, ठीक है, चलो ठीक, और एक ये रहा, ठीक है। अच्छा समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, ब्लैक से रिप्रेजेंट कर देता हूँ, ठीक है। ये टॉप वाला है, वो पिरामिड वाला, ठीक है। ये रहा बॉन्ड्स, छः बॉन्ड है। अब एक लोन पेयर है, वो लोन पेयर नीचे नहीं रह के वो ऊपर फ्लिपिंग कर जाएगा और वो कहाँ जाके शिफ्ट करेगा ये समझा देता हूँ। देखो कोई एक भी साइड पकड़ लो, जैसे ये वाला साइड, ठीक है, ये वाला साइड पिरामिड का एक साइड ही तो है ये, ठीक है। पांच साइड बनना है ना, देखो ये एक साइड हो गया, एक साइड ये हुआ, देखो ये वाला, ये दो लाइन एक साइड बन गया पिरामिड का, ये भी एक साइड है, ठीक है, ये भी एक साइड है, ठीक है। और जैसा यहाँ पे एक साइड बना था वैसे ही पीछे है, ठीक है, ये वाला, यहाँ से यहाँ तक। तो किसी भी एक साइड में वो लोन पेयर नीचे से फ्लिप करके ऊपर आएगा। और मान लो ये वाला जो साइड है ना, पिरामिड का ये वाला जो साइड है ना, इस पे जाके मान लो सट गया, ठीक है, बस जाके वो ऐसे हैंग कर जाता है उसके साइड को ऐसे ऐसे, जैसे यहाँ पे ऐसे अगर कोई ये, ये साइड है तो ये लोन पेयर आया और बस ऐसे इसको टच करके ऐसे सस्पेंडेड हो गया, ठीक है। तो यही स्ट्रक्चर है XeF6 का, थोड़ा अनकन्वेंशनल सा है और इसको याद करना पड़ेगा बिकॉज ये एक्सेप्शन है, ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाद में मिलते हैं।